पिछले कई महीनों से वन्दे मातरम पे काफ़ी डिबेट हो रहा है। बहुत से लोगों का ये कहना है कि वन्दे मातरम को बोलना और समझना बहुत ही कठिन है। लेकिन अभी जब हम वर्ड बाय वर्ड एक्सप्लेन करेंगे वन्दे मातरम को तो आप पाएंगे कि यदि आप साधारण शब्द जैसे जल, फल, शीतल, हँसी, मधुर, भाषण, यदि इन शब्दों को आप बोल पाते हैं और इन शब्दों को समझ पाते हैं तो आपको वन्दे मातरम को बोलने या समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वन्दे मातरम ऐसे ही शब्दों से बना हुआ है। वन्दे मातरम की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने संस्कृत में की थी। बाद में अरविंदो घोष ने इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया। वन्दे मातरम का पहला स्टेंजा कुछ इस प्रकार है। सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम शस्य श्यामलाम मातरम शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम फुल्ल कुसुमित द्रुमदल शोभिनीम सुहासिनीम सुमधुर भाषिणीम सुखदाम वरदाम मातरम Vande Mataram Vande Mataram. सुजलाम जल शब्द से बना हुआ है। जल, जल का मतलब सभी जानते हैं, पानी, water. जल के आगे सु लगा दीजिए, सुजल। सुजल का मतलब अच्छा जल। किसी भी शब्द के आगे जब सु लगता है उसका मतलब होता है अच्छा, वो पॉजिटिव सेंस में होता है। जैसे विचार, सुविचार, सुविचार का मतलब अच्छे विचार। ऐसे ही जल, सुजल, अच्छा जल, अर्थात पीने योग्य मीठा जल। सुजलाम, अच्छे जल से परिपूर्ण। इसी तरह से सुफलाम फल शब्द से बना हुआ है। फल के आगे सु लगा दीजिए, सुफल, अच्छा फल, अर्थात मीठे फल, सुफलाम। तो जैसे कलाम प्रोनाउंस करते हैं, हम सभी के फेवरेट अब्दुल कलाम साहब, तो जैसे कलाम है वैसे ही फलाम, वैसे ही जलाम। सो फलाम, सुफलाम, अच्छे फल से परिपूर्ण। मलयज शीतलाम, मलयज मलय शब्द से बना हुआ है और मलयालम भी मलय शब्द से बना हुआ है। मलयालम दक्षिण भारत के केरला राज्य की भाषा है। साउथ वेस्ट मानसून सबसे पहले केरला में दस्तक देता है और केरला से ही मानसूनी हवाएं पूरे भारत में फैल जाती हैं और वर्षा करती हैं। आज भी भारत का एग्रीकल्चर और इकोनॉमी बहुत ज़्यादा मानसून पे डिपेंडेंट है और वही मानसूनी हवाएं वर्षा करती हैं जिन्हें नमी होती है।
शीतलता होती है। मलयज, मलय शब्द से बना हुआ है। ज का अर्थ जन्म लेने वाला। किसी भी शब्द के अंत में जब आप ज लगाते हैं तो जन्म जन्म लेने वाला होता है। जैसे जलज, जल से जन्म लेने वाला, अर्थात कमल, जल से उत्पन्न कमल। इसी तरह से पंकज, पंक पंक का अर्थ कीचड़ कीचड़ से जन्म लेने वाला, अर्थात कमल, पंकज। सो उसी तरह से मलयज, मलय से जन्म लेने वाला। इसलिए मलयज शीतलाम मलयज शीतलाम का अर्थ है केरल की ओर से आने वाली मानसूनी हवाओं की शीतलता से परिपूर्ण। जब मानसून अच्छा होगा तो बारिश अच्छी होगी, बारिश अच्छी होगी तो पेड़ पौधे हरे भरे रहेंगे और फल और फूलों से लदे रहेंगे। और धरती की अवस्था को ही शस्य श्यामला कहते हैं। इसलिए शस्य श्यामलाम मातरम का अर्थ है शस्य श्यामला माँ। शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम। शुभ्र ज्योत्सना, ज्योत्सना का मतलब होता है चांदनी, मूनलाइट। शुभ्र, शुभ्र का अर्थ होता है सफेद, वाइट या ब्राइट, जैसे कहते हैं धवल चांदनी। शुभ्र ज्योत्सना का अर्थ है धवल चांदनी, जो मूनलाइट है। शुभ्र ज्योत्सना पुलकित, पुलकित का मतलब होता है प्रसन्नता, जैसे मन पुलकित हो उठा। पुलकित यामिनीम, यामिनी, यामिनी का अर्थ होता है रात्रि, रात, नाइट। शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम का अर्थ है चंद्रमा की धवल किरणों से प्रसन्न चित्त रात्रि। इन शॉर्ट चांदनी रातें। फुल कुसुमित, फूल का मतलब सभी जानते हैं, फुल सुमित, कुसुम, कुसुम का अर्थ होता है फूल, खिले हुए फूल। द्रुमदल शोभिनीम, द्रुम, द्रुम का अर्थ होता है वृक्ष, द्रुम दल, दल का अर्थ होता है समूह, ग्रुप। द्रुमदल वृक्षों का समूह, शोभिनीम शोभित, वृक्षों के दल से शोभित, शोभा। फुल्ल कुसुमित द्रुमदल शोभिनीम का अर्थ है खिले हुए फूलों से सुशोभित पेड़ पौधों वाली। सुहासिनीम सुमधुर भाषणीम, सुहासिनीम हँसी शब्द से बना हुआ है। हँसी का मतलब सब जानते हैं, हँसी, लाफ्टर। सुहा, सुहासिनीम, सु आगे सु लग गया मतलब अच्छे, अच्छी हँसी, मीठी हँसी। सुमधुर, मधुर, मीठा, सुमधुर भाषणीम। सुखदाम, सुख सबसे बना हुआ है, सुख दाम देने वाली, सुख देने, सुखदाम मतलब सुख देने वाली। वरदाम, वर देने वाली। मातरम माँ, Vande Mataram, Vande Mataram. आपका वंदन करता हूँ माँ, आपका वंदन करता हूँ माँ।
सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम का अर्थ है मीठे जल, फल एवं मानसून की शीतल हवाओं से परिपूर्ण। शस्य श्यामलाम मातरम का अर्थ है शस्य श्यामला माँ। शुभ्र ज्योत्सना पुलकित यामिनीम का अर्थ है चांदनी रातों वाली। फुल्ल कुसुमित द्रुमदल शोभिनीम का अर्थ है खिले हुए फूलों से सुशोभित पेड़ पौधों वाली। सुहासिनीम सुमधुर भाषिणीम का अर्थ है मीठी हँसी वाली एवं मीठे वचन वाली। सुखदाम वरदाम मातरम का अर्थ है सुख देने वाली, वर देने वाली माँ। Vande Mataram Vande Mataram. आपका वंदन करता हूँ माँ, आपका वंदन करता हूँ माँ।